नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं Mahanagar Gas के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि Q3 के रिजल्ट आने वाले थे, रिजल्ट डिक्लेयर हो चुके हैं। किस तरीके के नतीजे रहे हैं, क्या फेरबदल कंपनी के अंदर हम लोगों को देखने को मिलेगी। दोस्तों एक कहावत आपने सुनी होगी कि पूत के पांव पालने में ही दिखाई देने लगते हैं। आपने देखा कि आज अच्छा खासा मोमेंटम हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिला है। तो लगभग ढाई परसेंट के आसपास स्टॉक्स के अंदर तेजी बनती हुई नजर आई। लगभग अट्ठाईस रुपये ये स्टॉक्स हम लोगों को अप दिखाई दे रहा है। अब ये तेजी देखने को मिल चुकी है, ये तेजी लगातार हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल रही है। पिछले पाँच दिनों की अगर बात करें तो लगभग एक हज़ार के आसपास ये स्टॉक्स आपको देखने को मिल रहा था। वहाँ से लगातार जो है अच्छा खासा मोमेंटम हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल रहा था। तो कहीं ना कहीं आप इस चीज़ को थोड़ा सा ऑब्जर्व करके चल सकते हैं कि मजबूती तो हमें पहले ही स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुकी है, बट अब कितना जो है रेवेन्यू के अंदर बढ़त देखने को मिल रही है या कितनी हम लोगों को नेट इनकम के अंदर बदलाव देखने को मिल रही है, अब नतीजे डिपेंड करेंगे कि आगे किस तरीके की चाल हमें कंपनी के अंदर देखने को मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं नतीजों के बारे में, कितना फेरबदल हम लोगों को देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले बात करेंगे इस क्वार्टर में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस कितने देखने को मिल रहे हैं, तो लगभग 727 करोड़ रुपए के आसपास निकल के आए हैं इस क्वार्टर में। अगर बात करें पिछले क्वार्टर की तो लगभग 548 करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिल रहे थे। तो कहने का मतलब ये है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर रेवेन्यू के अंदर हम लोगों को गजब का मोमेंटम बढ़त देखने को मिल रही है। इसी तरीके से अगर बात करें पिछले साल की तो लगभग 819 करोड़ रुपए के आसपास निकल के आ रही थी, जो कि अभी फिलहाल में लगभग 727 करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिल रहे हैं। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हम लोगों को इसके अंदर डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिली है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे गजब का मोमेंटम कंपनी के अंदर देखने को मिला है। इसी तरीके से अगर बात करें टोटल इनकम की तो वो हम लोगों को बढ़त के साथ में दिखाई दे रही है लगभग सात सौ सैंतालीस करोड़ रुपए के आसपास, जो कि पिछले क्वार्टर में थी महज पाँच सौ सड़सठ करोड़ रुपए के आसपास। तो कहने का मतलब यह है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे गजब की तेजी हमें टोटल इनकम के अंदर देखने को मिली है। बट अगर बात करें ईयर बाय ईयर बेसिस पे तो देखिए आठ सौ सैंतालीस करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिल रही थी आपको पिछले साल, बट अगर अभी की बात करें तो सात सौ सैंतालीस करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिल रही है। तो ईयर बाय ईयर बेसिस पे हम लोगों को इसके अंदर डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिल रही है। इसी तरीके से अगर बात करें टोटल एक्सपेंसेस की तो चार सौ छप्पन करोड़ रुपए के आसपास निकल के आए हैं इस क्वार्टर में। अगर बात करें पिछले क्वार्टर की तो तीन सौ बहत्तर करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिल रहे थे। तो अगर हम देखें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे एक्सपेंसेस के अंदर हम लोगों को बढ़त देखने को मिल रही है। बट अगर बात करें पिछले साल की तो 603 करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिल रहे थे, वहां से हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है, जो कि एक पॉजिटिव संकेत माना जा सकता है। इसी तरीके से अगर बात करें प्रॉफिट बिफोर टैक्स की यानी कि पीबीटी की तो दो सौ इक्यानवे करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिल रहा है। अगर मैं बात करूं प्रॉफिट की तो इस क्वार्टर में, और अगर पिछले क्वार्टर की बात करें तो एक सौ पचानवे करोड़ के आसपास ही देखने को मिल रहा था। तो प्रॉफिट के अंदर हमें लगातार जो है जिस तरीके से मोमेंटम देखने को मिल रहा है तो पॉजिटिव संकेत कहे जा सकते हैं। इसी तरीके से अगर बात करें पिछले साल की तो दो करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिल रहा था पीबीटी। और अगर अब की बात करें तो दो सौ इक्यानवे करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे गजब का मोमेंटम देखने को मिला है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी हम लोगों को इसके अंदर गजब का मोमेंटम देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों जिस तरीके से आपने देखा कि नतीजों के अंदर हम लोगों को अच्छा खासा फेरबदल देखने को मिला है। एक और जो है ऐलान किया गया है कंपनी की तरफ से, नौ रुपये प्रति शेयर डिविडेंड डिक्लेयर किया गया है। काफ़ी बड़ी खबर निकल के आ रही है जिसकी वजह से अच्छा खासा मोमेंटम, अच्छी खासी रैली अब हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को जरूर मिलने वाली है। दूसरी कंपनी के बारे में बात करें तो टाटा स्टील के भी नतीजे डिक्लेयर हो चुके हैं। किस तरीके के नतीजे रहे हैं, सात सौ एक रुपये के आसपास स्टॉक्स इस समय ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। दिन की बात करें तो गिरावट देखने को मिली, वैसे तो अच्छा खासा मोमेंटम लगातार हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल रहा है। पाँच दिनों पहले ही अगर देखने की कोशिश करेंगे तो लगभग छः सौ बयालीस रुपये के आसपास देखने को मिल रहा था, वहाँ से अब तक अच्छा खासा मूवमेंट हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिला है। तो अच्छी खासी चाल हमें स्टॉक्स के अंदर बनती हुई नजर आई है। नीचे के लेवल से भी अच्छे खासे रिटर्न जो है हम लोगों के बन चुके हैं। अब ये स्टॉक जहां से गिरा था लगभग उसके पास ही हम लोगों को पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। एक महीने की चाल के दौरान आपने देखा कि नीचे के लेवल लगभग छह सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक्स आपको जाता हुआ दिखाई दिया था। तो काफ़ी तगड़ा मोमेंटम अब तक हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुका है। लगातार जो है छः महीने में भी ये स्टॉक्स हम लोगों को तेजी ही दिखाता हुआ नजर आ रहा है। तो नीचे के लेवल से अच्छे खासे रिटर्न बन चुके हैं। अब जब नतीजे डिक्लेयर हुए हैं तो किस तरीके की चाल हमें कंपनी के अंदर देखने को मिलेगी। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं टाटा स्टील के नतीजों के बारे में। एमजीएल के नतीजे आपने देखे काफ़ी शानदार देखने को मिले हैं। अब अगर बात करें टाटा स्टील की तो आपको थोड़ा सा क्लियर नहीं दिखाई दे रहा होगा, बट मैं आपको बोलकर समझा दूंगा। फिलहाल में सबसे पहले बात करेंगे कि revenue from operations, gross sales किस तरीके की दिखाई दे रही है, तो लगभग सत्रह हज़ार छः सौ उनहत्तर करोड़ रुपए के आसपास निकल के आई है इस क्वार्टर में। अगर बात करें पिछले क्वार्टर की तो लगभग सोलह हज़ार एक सौ दस करोड़ के आसपास देखने को मिल रही थी। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर गजब का मोमेंटम, गजब की तेजी हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है। इसी तरीके से अगर बात करें पिछले साल की तो लगभग चौदह हज़ार आठ सौ सत्रह करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिल रही थी, जो कि बढ़कर अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे तो लगभग सत्रह हज़ार छः सौ उनहत्तर करोड़ रुपए हो चुकी है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे गजब का मोमेंटम, गजब की तेजी देखने को मिली है और इसी तरीके से ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी हम लोगों को तेजी देखने को मिल रही है। दोस्तों बात करें टोटल इनकम की तो लगभग अट्ठारह हज़ार एक सौ छः करोड़ रुपए के आसपास निकल के आई है, जो कि पिछले क्वार्टर में थी लगभग छब्बीस हज़ार पाँच सौ अड़तालीस करोड़ के आसपास। कहने का मतलब यह है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हमें टोटल इनकम के अंदर डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिल रही है। बट अगर बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस की तो पंद्रह हज़ार तीन सौ तेरह करोड़ के आसपास देखने को मिल रही थी, तो हम लोगों को ईयर बाय ईयर बेसिस पे मजबूती देखने को मिल रही है। इसी तरीके से अगर बात करें एक्सपेंसेस की तो कितने चेंज हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रहे हैं, लगभग तेरह हज़ार करोड़ के आसपास जो है एक्सपेंसेस इस क्वार्टर में देखने को मिले हैं। और अगर बात करें पिछले क्वार्टर की तो लगभग तेरह हज़ार पाँच सौ निन्यानवे करोड़ के आसपास जो है हम लोगों को देखने को मिल रहे थे। तो कहने का मतलब है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर के अंदर गिरावट देखने को मिल रही तो पॉजिटिव संकेत माने जा सकते हैं। इसी तरीके से अगर पिछले साल की बात करें तो तेरह हज़ार दो सौ सैंतालीस करोड़ रुपए के आसपास निकल के आ रहे थे, तो उससे भी हम लोगों को कम ही दिखाई दे रहे हैं, तो भी पॉजिटिव संकेत देखने को मिल रहे हैं। अब बात करते हैं पीबीटी की, तो पीबीटी के अंदर किस तरीके के बदलाव देखने को मिल रहे हैं, तो लगभग पाँच हज़ार इकहत्तर करोड़ रुपए के आसपास निकल के आई है, जो कि पिछले क्वार्टर में महज दो हज़ार नौ सौ उनचास करोड़ रुपए के आसपास देखने को मिल रही थी।
तो यहाँ भी हम लोगों को क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे गजब का मोमेंटम कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। इसी तरीके से अगर बात करें पिछले साल की तो लगभग दो हज़ार पैंसठ करोड़ के आसपास देखने को मिल रही थी, तो वहाँ से भी हम लोगों को इसके अंदर बढ़त देखने को मिल रही है। तो कह सकते हैं कि पॉजिटिव संकेत फिलहाल में टाटा स्टील के अंदर देखने को मिल रहे हैं। जिस तरीके से नतीजे निकल के आ रहे हैं, आपने देखा कि लगातार सेल्स के अंदर हम लोगों को वृद्धि देखने को मिली है। तो दोस्तों कल के दिन आपको बाजार के अंदर काफ़ी हलचल देखने को मिलने वाली है। जिस तरीके से आप जानते हैं कि काफ़ी सारी कंपनियों के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं और काफ़ी सारी कंपनियों के रिजल्ट अनाउंस आज होने हैं। तो कहने का मतलब यह है कि देर रात तक सभी कंपनियां अपने नतीजे पेश करती हुई नजर आने वाली हैं। तो फिर कल के दिन बाजार के अंदर हम लोगों को तगड़ा मोमेंटम भी देखने को मिल सकता है। आप जानते हैं कि कल है बुधवार और बुधवार और बृहस्पतिवार एक्शन पैक्ड डे जो है हम लोग को अक्सर देखने को मिल ही जाता है। जिस तरीके से थर्सडे में वीकली ऑप्शंस एक्सपायरी होती है तो कहीं ना कहीं बाजार के अंदर आपको अच्छे खासे मूवमेंट भी देखने को मिलने वाले हैं। दोस्तों 2020 के अंदर काफ़ी सारी कंपनियां आईपीओ लेकर आई थी। तो आईपीओ जब आता है एनएससी बीएसई के अंदर स्टॉक लिस्ट होता है, तो शुरुआती दौर में हम लोगों को अच्छे परिणाम देखने को मिलते हैं, तो रिटर्न भी ठीक ठाक बन जाता है। अब आप सोचते होंगे कि भाई आईपीओ हमें भी मिल जाए, तो आईपीओ मिलने का सिर्फ एक ही मूल मंत्र है, आपको कम से कम 2-3 डीमेट अकाउंट से अप्लाई करना होता है। तो डीमेट अकाउंट से आप अप्लाई करेंगे, किसी ना किसी डीमेट अकाउंट से आपका हिट हो ही जाता है। तो अगर आपका एक में भी हिट हो जाएगा तो कहने का मतलब ये है कि मल्टी बगैर रिटर्न्स जो है आपके बनते हुए नजर आते हैं। तो उसके लिए सबसे बड़ी दिक्कत ये निकल के आ रही है कि भाई अगर हम डीमेट अकाउंट भी ओपन करा ले तो उसके लिए हमें अलग-अलग चार्ज देना पड़ेगा। तो यहाँ पे एक ऑफर निकला है UPSTOX के अंदर, फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन हो रहे हैं, किसी भी तरीके का कोई अकाउंट ओपनिंग चार्ज कंपनी आपसे नहीं ले रही है, फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन करा रही है। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहां से जाकर आप सीधे डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। और वैसे भी लॉन्ग टर्म में डिलीवरी में ये कंपनी आपसे किसी भी तरीके का कोई ब्रोकरेज चार्ज वसूलती नहीं है। तो कहने का मतलब यह है कि एक दिन होल्ड करें चाहे हज़ार दिन होल्ड करें, आपको कोई भी ब्रोकरेज चार्ज कंपनी को नहीं देना। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहां से जाकर आप सीधे डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.